Assalam walekum my viewers, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे आलू मटन चीज़ कटलेट, जो कि एकदम ही आसान तरीके से बनाएंगे और रमज़ान के लिए तो बहुत ही बेहतरीन सा स्नैक्स है। तो चलिए देख लेते हैं इसको किस तरीके से बनाते हैं। मैंने यहाँ लिया है 700 ग्राम आलू, उसे उबाल कर छिलके उतार लिए हैं और उसे कद्दूकस कर लिया है। आप मैश भी कर सकते हैं, इसे साइड पर रख देंगे। मैंने यहाँ लिया है एक कढ़ाई, उसमें डाले हम 3 टेबलस्पून ऑयल, उसे गर्म होने देंगे। गर्म हो जाए उसके बाद हमें ऐड करना है आधा चम्मच राई, आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच से कम डालेंगे हम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया, ये क्रश किया हुआ धनिया है, आधा चम्मच डालेंगे हम गरम मसाला और डालेंगे हम नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसी के साथ डालेंगे हम हरी मिर्ची, वो भी हमने 1 चम्मच लिया है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितना आपको तीखा पसंद हो। मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें आलू को ऐड करना है। मसाले को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया और हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आलू और मसाले को भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए ये मिक्स हो चुका है और अब इसे हम ठंडा होने के लिए साइड पर रख देंगे। एक कढ़ाई में हमने 2 टेबलस्पून ऑयल लिया है। ऑयल गर्म हो जाए उसके बाद हमें प्याज को ऐड करना है। मैंने एक प्याज को चॉप किया हुआ है, उसे थोड़ा सा सौटे करेंगे। हमें 1 से 2 मिनट के लिए ही इसे पकाना है। तो देखिए 2 मिनट हो चुके हैं। उसके बाद हमें ऐड करना है 1 चम्मच क्रश किया हुआ हरी मिर्च, आधा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हम जीरा पाउडर, आधा चम्मच हमने सौंफ लिया है कुटी हुई, आधा चम्मच से कम काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लेंगे आमचूर पाउडर, 1 चम्मच लिया है हमने साबुत धनिया, उसे थोड़ा सा क्रश कर लिया है। मसाले को हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें डालना है मटन का कीमा। ये 250 ग्राम कीमा है, आप कम ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं। एक मुट्ठी डालेंगे हरा धनिया और हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है कीमे और मसाले को। हमें 10 से 15 मिनट के लिए इसे पका लेना है कीमे को, ताकि अच्छे तरीके से पक जाए। हमें इसे मिक्स करते हुए पकाना है।
तो देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और ये खीमा अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम साइड पर रख देंगे ठंडा होने के लिए। हमने यहाँ एक बाउल लिया है, उसमें डालेंगे हम तीन टेबल स्पून मैदा। हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर एक अच्छा सा घोल बना लेना है। आप मैदा ना यूज़ करके अंडा भी ले सकते हैं। और देखिए कितना लिक्विड है, अब इसे हम साइड पर रख देंगे। कीमा और आलू ठंडे हो चुके हैं। मैंने यहाँ लिया है डेढ़ चम्मच आलू और आलू को हमें एक बोल की शेप दे देना है और हाथों की मदद से हमें इस तरीके से कटोरी की तरह बना लेना है। ये बन जाए उसके बाद हम इसमें कीमा ऐड करेंगे। देखिए मैंने यहाँ एक चम्मच कीमे का यूज़ किया है। जितना इसमें आए आप उतना ऐड कर दें, बाकी के हम इसी तरीके से बना लेंगे। देखिए बाकी के भी बन चुके हैं। इसके ऊपर हम रखेंगे अब चीज़ स्लाइस। अब हमें एक एक करके इसे लेना है और हाथ की मदद से इसे प्रेस करते हुए पेटिस बना लेना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से बताती हूँ, आप उसी तरीके से बनाएं, आपके भी परफेक्ट बनेंगे। तो देखिए हमारा पेटिस बन चुका है। तो इसी तरीके से हम बाकी के सब बना लेंगे। देखिए बाकी के भी हमने सब बना लिया है। तो हमने जो मैदे की लई बनाकर रखी थी उसमें हम पेटिस को ऐड करना है और हमने यहाँ लिया है ब्रेड क्रम्स, उसमें ऐड करेंगे और हमें इसे अच्छे से कोटिंग करना है ब्रेड क्रम्स की। देखिए अच्छे से इसकी कोटिंग हो गई है और बाकी के भी हम सब इसी तरीके से बना लेंगे। तो देखिए बाकी के सब हमारे बन चुके हैं। अब इसे हम करेंगे फ्राई। तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था पहले से और तेल गर्म हो चुका है। तो अभी हमें डालना है पेटीज़। जितनी जगह हो उतनी पेटीज़ को ऐड कर दें। पेटीज़ को हमें मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है और तीन से चार मिनट एक साइड पक जाए उसके बाद हमें इसे पलटना है। देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, अब इसे हम पलट लेंगे। दोनों साइड से हमें अलटे पलटे अच्छा गोल्डन कलर आए तक इसे पका लेना है और अच्छे से क्रिस्पी हो जाए हमें इतना पका लेना है। तो देखिए हमें पाँच से सात मिनट लगे इसे पकते हुए और ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो गए हैं। तब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और सर्व करेंगे।
मैंने यहाँ सर्व किया है केचप और पुदीने की चटनी के साथ। अगर आप एक बार इसे बनाकर खिला देंगे तो बार-बार आपको यही बनाने के लिए बोलेंगे। इफ्तारी में इतना मज़ेदार स्नैक्स लगता है ये। एक बार तो बनाना बनता है, तो जल्दी जल्दी जाइए और बनाइए। तो चलती हूँ, अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।